ईडी ने जहां राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को पेश होने का समन जारी किया है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस प्रमुख गोविंद सिंह डोटासरा के जयपुर स्थित आवास पर छापेमारी की है। वैभव गहलोत को विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम के कथित अनियमितताओं के मामले में पूछताछ के लिए 27 अक्टूबर को ईडी ने तलब किया है। जिस गोविंद सिंह डोटासरा के यहाँ ईडी की रेड हो रही है, उनकी गिनती प्रदेश के बड़े कांग्रेसी नेताओं में होती है। वो गहलोत कैबिनेट में प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन विभाग के राज्य मंत्री का स्वतंत्र प्रभार संभाल चुके हैं। लक्ष्मणगढ़ सीट से गोविंद सिंह डोटासरा तीन बार से चुनाव जीत रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के आवास पर ईडी की कार्रवाई चल रही है। वहीं सीकर में भी नवलगढ़ रोड स्थित घर में भी ईडी पहुंची है। खुद पीसीसी चीफ सीकर बंगले में मौजूद हैं। इससे पहले ईडी ने सीकर के Kalam Coaching में छापेमारी की थी। ऐसा कहा जा रहा है कि Kalam Coaching कांग्रेस के बड़े नेता का है। ईडी की छापेमारी कार्रवाई में उन्हें कई अहम सबूत मिले हैं। Kalam Coaching संचालिका आरपीएस अधिकारी की पत्नी के मोबाइल से ईडी को कुछ अहम सबूत मिले हैं और ऐसा माना जा रहा है कि ईडी ने उन्हीं सबूतों के आधार पर पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा के आवास पर छापे मारे हैं। पिछले दिनों आरपीएससी भर्ती में हुए घोटाले के मद्देनजर भी ईडी की इस रेड को जोड़कर देखा जा रहा है। Kalam Coaching का नाम विधानसभा में भी उठ चुका है। एक साथ कई सिलेक्शन आरएएस भर्ती परीक्षा में देने के कारण ये कोचिंग पहले भी चर्चा में आ चुका है। ईडी ने राजस्थान में Paper Leak मामले में भूपेंद्र सरन को गिरफ्तार किया था। ईडी की जांच में पता चला कि भूपेंद्र सारन ने दूसरे आरोपियों के साथ मिलकर सीनियर टीचर ग्रेड टू प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के सामान्य ज्ञान का Paper Leak किया था। यह परीक्षा राजस्थान में आरपीएससी ने 21, 22 और 24 नवंबर 2022 को कराई थी। भूपेंद्र शरण ने सुरेंद्र ढाका और अन्य आरोपियों को 8 से 10 लाख रुपए दिए थे। ईडी ने इससे पहले 5 जून 2023 को आरोपियों के 15 परिसरों की तलाशी ली थी। ईडी ने पहले दो आरोपियों बाबूलाल कटारा और अनिल कुमार मीना उर्फ शेर सिंह मीना को भी गिरफ्तार किया था।